इस video में हम जानेंगे कि सम संख्या क्या है, यानी कि सम संख्या किसे कहते हैं और विषम संख्या किसे कहते हैं। तो एक एक करके इन दोनों को समझते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि सम संख्या क्या है। इसको अच्छे से याद कीजिएगा और समझिएगा, क्योंकि इसमें एक पर एक फ्री है, यानी कि सम संख्या समझ गए तो विषम संख्या अपने आप समझ में आ जाएगा और विषम समझ गए तो सम भी अपने आप समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि सम संख्या किसे कहते हैं, यानी कि evenNumber किसे कहते हैं। इसको समझना बहुत आसान है। तो इसका परिभाषा होता है कि वह संख्या जिसमें दो से पूरा भाग लग जाए उसे सम संख्या कहते हैं। यानी कि जो संख्या दो से पूरा पूरा कट जाए, यानी कि उसमें भाग देने पर दो से कोई शेष न बचे, यानी कि शेषफल उसका जीरो बचे, पूरा पूरा इस तरह से कट जाए, तो वह संख्या सम संख्या होती है। एक हम देख लेते हैं, जांच कर लेते हैं। जैसे कि देखिए हो गया, हम मान लेते हैं दस ले लेते हैं, ठीक। इसमें दो से भाग देकर देखते हैं कि यह सम संख्या है कि नहीं। तो दो से पाँच बार में दस चल जा रहा है और यहाँ पर शेष जीरो बच रहा है, यानी कि कुछ नहीं बच रहा है, और यहाँ पर पूरा पूरा कट जा रहा है और इसे सम संख्या कहते हैं। यही इस परिभाषा में लिखा गया है कि वह संख्या जिसमें दो से पूरा भाग लग जाए, यानी कि कोई भी संख्या हो यदि उसमें दो से पूरा भाग लग जाए तो वह संख्या सम संख्या होती है, ठीक। और एक बात आपको मैं सम संख्या की पहचान बता देता हूँ, उसको देखकर ही आप बता देंगे कि वह संख्या सम संख्या है कि नहीं है। तो एक याद कर लीजिएगा, छोटा सा ट्रिक है सम संख्या का पहचानने का। तो जिस संख्या के अंत में दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो और जीरो हो, कौन कौन सी संख्या हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो और जीरो हो, यानी कि जिस संख्या के अंत में यह सब संख्या हो वह संख्या सम संख्या होती है। यानी कि कितना भी बड़ा संख्या क्यों ना दिया हो, जैसे में मान लीजिए कोई भी संख्या हो गई, इतना बड़ा संख्या है, ठीक। अब इसको पहचानना है कि यह सम है या विषम है, तो इसमें तो हम भाग देकर देखेंगे तो बहुत समय लगेगा, दो से भाग देंगे तो।
तो हम इसको देखकर ही हम बता देंगे कि यह सम संख्या है या विषम संख्या है। वह कैसे? क्योंकि हमने यहाँ पर याद किए हैं एक ट्रिक कि जिस संख्या के अंत में दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो या जीरो हो, उस संख्या को क्या कहते हैं? सम संख्या कहते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि इसके अंत में जीरो है तो यह सम संख्या है। और यहीं पर यदि यह जीरो नहीं होता, यहाँ पर नौ होता तो यह क्या होता? विषम संख्या होता। यानी कि कितना भी बड़ा संख्या क्यों ना हो, इस ट्रिक को याद कर लेना और इससे तुरंत मालूम चल जाएगा, मात्र एक सेकंड में मालूम चल जाएगा वह संख्या सम है या विषम है। तो यह परिभाषा अच्छे से समझ गए कि जिस संख्या में दो से पूरा पूरा भाग लग जाए, यानी कि वह संख्या जिसमें दो से पूरा भाग लग जाए उसे सम संख्या कहते हैं। इसको समझ गए होंगे तो विषम संख्या को समझना मात्र दो सेकंड का काम है, ठीक वह इसका उल्टा है, यानी कि उसमें दो से पूरा भाग नहीं लगता है, उसको भी हम समझ लेते हैं। विषम संख्या यानी कि ओड नंबर किसे कहते हैं? तो वह संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग न लगे उसे विषम संख्या कहते हैं। और सम संख्या में हमने क्या पढ़ा था कि वह संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग लग जाए उसे सम संख्या कहते हैं। इसमें मेन जो पॉइंट है वह दो है, यानी कि दो से भाग लग गया पूरा पूरा, कोई भी शेष नहीं बचा तो वह सम संख्या हुआ। और दो से भाग नहीं लगा पूरा पूरा, यानी कि शेष बच गया तो वह विषम संख्या हुआ। तो इसको याद कर लेना कि वह संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग न लगे उसे विषम संख्या कहते हैं, ठीक। और यह जो संख्या होती है वह इस रूप में होती है, एक होती है, दो होती हैं, नहीं नहीं दो नहीं होती हैं, तीन होती हैं, पाँच होती हैं, सात होती हैं इत्यादि। ये भी अनंत तक होती हैं। अनंत का मतलब होता है जिसका कोई अंत नहीं होता है। इसी तरह से लिखते जाएंगे लिखते जाएंगे और संख्या आती रहेगी, यानी कि इस रूप में यह संख्या होती है। यानी कि वैसी संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग न लगे उसे विषम संख्या कहते हैं। इसको याद कर लेना। और इसमें भी ट्रिक है कि किसी भी संख्या को देखकर हम बता देंगे कि वह सम है या विषम है। वो कैसे हम बता सकते हैं तो इसको भी देख लीजिए। जिस तरह से हमने दिया था ना सम संख्या को पहचानने का ट्रिक कि देखते ही बता देंगे वह संख्या सम है या विषम है, तो इसको भी देख लीजिए। विषम संख्या की पहचान होती है कि जिस संख्या के अंत में एक हो, तीन हो, पाँच हो, सात हो, नौ हो, कौन कौन सी संख्या हो, एक हो, तीन हो, पाँच हो, सात हो या नौ हो, इनमें से कोई भी संख्या है ना तो वह मान लेना कि वह विषम संख्या है। जैसे मैं देख लीजिए यहाँ पर सात है, आठ है, नौ है, छः है, चार है, तीन है, ठीक। इतना बड़ा संख्या है और इसमें तो हम दो से भाग देंगे नहीं, क्योंकि भाग देकर जब हम जांच करेंगे तो टाइम लगेगा, ठीक। यह परिभाषा है सिर्फ इसको समझने के लिए और याद करने के लिए, लेकिन जब इसको पहचानना होगा तो यह शॉर्ट ट्रिक ही काम आएगा, क्योंकि इससे हम डायरेक्ट एक सेकेंड में पहचान लेंगे कि यह सम है या विषम है। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर अंत में लास्ट में तीन है और तीन क्या बताता है? तीन बताता है कि जिस संख्या का अंत में एक हो, पाँच हो, सात हो, नौ हो, तीन हो, तो वह कौन सी संख्या होती है? विषम संख्या होती है। और इसलिए हम डायरेक्ट कह देंगे कि यह एक विषम संख्या है, ठीक। और यहीं पर जीरो होता तो कहेंगे नहीं, यह विषम संख्या नहीं है, और जीरो हट गया तो विषम संख्या है। इस तरह से इसका पहचान होता है, जो कि बहुत आसान है।